इकसठ नंबर में क्या दिया है कि एक car start from point A towards B, A से स्टार्ट होकर बी से गया है, उसका स्पीड क्या है ट्वेंटी किलोमीटर पर आवर। फिर डेढ़ घंटे के बाद एक दूसरी कार स्टार्ट की है पॉइंट ए से ही, उसकी स्पीड क्या है थर्टी किलोमीटर पर आवर और ढाई घंटा पहले पहुंच जाती है फर्स्ट कार से। बात समझ रहे हैं आप, एक तो डेढ़ घंटा let start की और ढाई घंटा पहले पहुंच गई। क्या दोनों ए से बी तक गया है, हम आपसे ये पूछते हैं, तो आंसर है हाँ, दोनों ए से बी तक गया है। तो अगर आप देखें तो डिस्टेंस बराबर क्या होता है, स्पीड इनटू टाइम। क्या हम लिख सकते हैं कि अगर डिस्टेंस सेम है तो S one T one and S two T two same होगा। कहने का मतलब कि S one by S two जो है ना, या T two by T one होगा। मतलब जो स्पीड का रेशियो है उसका रेसिप्रोकल होगा टाइम का रेशियो। आते हैं क्वेश्चन पे। अगर हम first car and second car की बात करें तो अगर फर्स्ट कार ने सेकंड कार ने टाइम टी लिया है तो फर्स्ट कार कितना लेगा, टी प्लस फोर। अभी आप बोलोगे ऐसा कैसे हुआ, तो सेकंड कार एक तो डेढ़ घंटा let start की और ढाई घंटा पहले पहुंच गई, मतलब फर्स्ट कार डेढ़ घंटा प्लस ढाई घंटा, टोटल चार घंटा ज़्यादा चली है। आते हैं स्पीड पे। अभी हमने पढ़ा कि जो टाइम का रेशियो है मतलब T two by T one, वो स्पीड के रेशियो का रेसिप्रोकल होगा। फर्स्ट का स्पीड कितना है ट्वेंटी, थर्ड का स्पीड कितना है थर्टी, मतलब ये आ गया है टू बाई थ्री। तो T two by T one हो गया टू बाई थ्री। अगर हम यहाँ पे गैप देखें टाइम का तो वन आ रहा है, लेकिन क्वेश्चन में बोला है कि ना ये गैप होना चाहिए फोर का। तो अगर वन का वैल्यू फोर है तो ये टू का वैल्यू कितना हो जाएगा एट, थ्री का वैल्यू कितना हो जाएगा ट्वेल्व। निकाल लेते हैं टोटल डिस्टेंस। तो डिस्टेंस कितना होगा, डिस्टेंस होगा कि स्पीड एस वन से इसने एट किलोमीटर चला है, तो एस वन कितना था आपका, एस वन से एट किलोमीटर नहीं, एस वन स्पीड वाला बारह किलो बारह घंटा चलेगा ना, तो एस वन था ट्वेंटी, बारह घंटा चला तो बारह दूना चालीस, चालीस नहीं बारह दूना चौबीस, टोटल टू फोर्टी किलोमीटर हो गया डिस्टेंस। ऑप्शन में दिया है क्या टू फोर्टी, हाँ दिया है, तो सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। तो अगर आपको ये सॉल्यूशन पसंद है तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें। यहाँ पे आपको सारे BEST PYQ का सॉल्यूशन डिटेल में मिल जाएगा। Thank you.